हलो गाईज आज हम जानेंगे कि पैसे कैसे बनाता है प्रोफेशनल ट्रेडर्स इसलिए पैसा नहीं कमाता है कि क्यूंकि वो अक्सर सही होता है बलकि इसलिए कि वे जानते हैं कि एमेच्वल और अनप्रिपैर्ड ट्रेडर्स के रूप में वहां बैटे सभी इनेक्स्पिरि का लाब कैसे उठाया जाए प्रोफेशनल ट्रेडर्स को लगातप जीतने वाले ट्रेडर्स के श्रेणुमे करने के लिए सेटस किया जाता है As a result market majority intraday initiate करते हैं और जितना संभव हो उतना कम trader के साथ swing moves initiate करते हैं एक trader जो यहां नहीं समझता कि यह कैसे काम करता है तो उसका पैसाफ होना तैय है Traders दुनिया में किसी और के comparison में बाजार के बारे में अधिक जान सकते हैं लेकिन अगर वे अपने trading setup में गलत methodology का apply करते हैं तो वे पैसाफ होने के chances ज़्यादा है Traders दुनिया में किसी और के comparison में एक indicator या indicator के group के बारे में अधिक जान सकते हैं लेकिन अगर वे उन indicator के लिए गलत methodology अपलाई करते हैं तो वे पैसा खो देंगे Traders ठीक ठीक जान सकते हैं कि वे क्या कर रहे हैं लेकिन अगर वे अपने personality के against गलत indicator में ट्रेड करते हैं तो वे पैसा खो देंगे Traders ठीक ठीक जान सकते हैं कि वे क्या कर रहे हैं लेकिन अगर वे वही strategy अपलाई करते हैं जो वो अपने जीवन के अन्ये एरियाज में खुद को सफल बनाने के लिए करते है तो वे पैसा खो देंगे इस नौलेज के बिना एक ट्रेडर के लिए बरबादी के संभावना अगर का सवाल नहीं है ये केवल कब की बात है फिर भी यहां तक कि उन्हों के खिलाफ कड़े बादाओं के बावजू हर साल हजारों की संग्या में अन्प्रिपैड ट्रेडर्स बाजार में आते है जैसे की समुद्र में चोटी मचली और उनका वीजन होता है की इजी कैश जब तक उनमें से सेंस के और एक वीचार की स्पार्क से लेकिन एक ट्रेडिंग अकाउंट है जिसे एक प्रोफेशनल द्वारा तबा किया जाता है पाइनेशल मार्केट में प्रिट्वी पर सबसे डेमकॉर्टिक स्टान है इससे कोई फरक नहीं पड़ता है कि कोई ट्रेडर मेल हो या फीमेल एमेरिकन हो या इंडियन यह सब स्किल पर बेज़ड है एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनने का एक मातर तरीका है एक एज हासिल करना एक ऐसा वेपन जो आपको दुसरे ट्रेडर से अलग कर सकता है उस एज का स्पेसिरिक चार्ट सेट अप और ट्रेडिंग मेतलोडिजर का उप्योग करके फ्राप किया जाता है साथ ही साथ ट्रेडिंग का दुसरा साइड लेने वाले ट्रेडर की साइकलोजी तो यह एज क्या हो सकता है जैसे कि यह ट्रेडिंग का टाइम फ्रीम, कौन सा स्क्रिप में ट्रेड कर रहे हो, कौन से इंडिकेटर को कैसे यूज कर रहे हो, प्राइस एक्षन को कितना समझ पा रहे हो, रिक्स टू रिवार्ड, साइकलोजी और मनी मैनेजमेंट, तो यह थे कुछ ट्रेडिंग में